हलो गाइज और वेलकम टू रिव्यू माट है जो आपके किचेन रिकोरिमेंट के लिए बेस तो रहे गा ही और साथ ये अच्छी बिल्ड क्वालिटी लॉंग लास्टिंग और अच्छी आफ्टर सेल सर्विस के साथ आती है बट इन अवन्स के बारे में जानने से पहले कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स का जानना ब जबकि मार्केट में सोलो मैक्रोवेव अवन, ग्रील मैक्रोवेव अवन, कन्वेक्शन मैक्रोवेव अवन अवैलेवल है बट लोग OTG लेना ज्यादा प्रेफर करते हैं क्योंकि OTG बहुत कम प्राइस में मिल जाता है जबकि मैक्रोवेव अवन कोस्ली आता है OTG आपको 15-60 L capacity तक मिल जाता है जबकि Macro Wave oven 15-35 L capacity तक ही मिल पाता है OTG oven बहुत कम electricity consume करता है जबकि Macro Wave oven ज़्यादा consume करता है क्योंकि Macro Wave oven थोड़ा fast cooking करता है और OTG काफी lightweight होता है तो इसे एक जगा से दूसरी जगा ले जाना काफी easy होता है और हाँ guys अगर आपको इन दोनों का और भी detailed comparison वीडियो देखना चाते हो तो आप इस वीडियो को देख सकते हो जिसका link मैंने description और i button में mention कर दिया है जैसा कि हम सब जानते हैं कि हम OTG में baking, grilling, roasting, toasting कर सकते हैं जिनके कुछ ये recipes आ जाते हैं बट अगर आपको इन सारे recipes के अलावा rice, vegetable, noodles, tandoori, roti वगरा बनाना होता है तो फिर आपको एक convection microwave oven लेना होगा convection microwave oven के लिए आप ये वीडियो बाद में देख सकते हैं OTG हमें कितने लीटर का लेना चाहिए इसके लिए आप ये chart देख सकते हैं मैंने बताया है कि अपने family member के recording उतने लीटर का OTG ले सकते हैं बट अगर आपको professional purpose के लिए OTG लेना है मतलब आपका कोई shop है जिसमें आप cake, cookies वगरा पना के sale करते हैं तब फिर आपको 30 से 60 लीटर के बीच का OTG लेना होगा और यहाँ पर एक बात का और ध्यान रखना है कि जितना जादा लीटर का OTG अवन लेंगे उतना जादा electricity consume करेगा OTG में आप metal, aluminium, steel, silicon और ceramic के बरतन को यूज़ कर सकते हैं बट ध्यान रहे कि इसमें गलती से भी plastic का बरतन यूज़ ना हो अगर आप non-vegetarian हो तो आपको एक roti-seri future वाला ही OTG लेना होगा तब ही आप इसमें roasted roti-seri chicken बना पाओगे और ध्यान रहे कि OTG में at least एक साल की warranty तो ज़रूर होनी चाहिए क्योंकि जितना जादा product की warranty होगी उसकी quality अतनी अच्छी होगी और after sales service अच्छी होनी चाहिए ताकि OTG में कोई अगर दिक्कात आ जाए तो fast service मिल पाए और lastly ध्यान रहे कि आपको उन brands की OTG लेनी है जिसकी customer feedback काफी अच्छी हो जो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ सो अभी मैंने जितने भी important points बताए तो इन सभी points को ध्यान में रखके मैं 5 best of best OTG oven का review करने जा रहा हूँ पर उससे पहले आपको वीडियो यहां तक थोड़ा भी informative लगा हो तो please वीडियो को like और channel को subscribe करके मुझे motivate कर सकते है ओके सो जो मेरे list में number 5 पर आता है वो है agaro marvel OTG oven agaro काफी अच्छी brand है जो kitchen appliances के product काफी time से बनाते आ रहा है और successful भी रहा है इस OTG की build quality की बात करूँ तो इसका पूरा body steel का बना है इसमें heat resistant temperate glass door मिल जाएगा और साथ ही illuminated chamber और inner light भी दिया है ताकि अपने dishes को cook होते हुए clearly देख सकते है ये OTG convection technology के साथ आती है मतलब OTG के अंदर एक छोटा सा fan मिलता है जो heat को पूरे OTG में अच्छे से distribute करता है जिससे food और भी अच्छे से cooked होता है और साथ ही इसमें motorized rotationary feature भी दिया है जो 63 degree में rotate होता है ताकि आप perfect roasted chicken वगएरा बना सकें इसकी control panel की बात करूँ तो top वाले knob से rotissory और convection fan control कर सकते है second knob से 100 से 250 degree temperature adjust कर सकते है इसके तीसरे mode से आप heating mode control कर सकते है जो dishes आप बनाना चाहते है और इसके third knob से timer set कर सकते है ताकि set किया हुआ time जब complete हो जाए तो automatic off हो जाए और इस OTG में सबसे interesting यह है कि जब food ready हो जाता है तो इसमें bell ring होने लगता है इस OTG के साथ आपको 5 accessories देखने को मिलता है जो आप screen पर देख सकते है यह OTG आपको 9, 19, 25, 38 और 48 liter capacity के साथ available है बट इस वीडियो को pause करके यह ज़रू चेक कर ले कि कौन से capacity वाली model में कौन सी feature मिल रही है और कौन सी नहीं तब ही जाके फिर purchase करें यह OTG स्रिफ एक साल की warranty के साथ आती है जबकि बाकी brands at least 2 साल की warranty दे रही है बट अगर आप इसका customer review देखो तो लोगों ने 4.2 स्टार की rating दिये जो की एक अच्छी rating है and I am sorry guys कि मैं यहाँ पे किसी भी OTG का price show नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि website पे daily price up down होते रती है और exact price screen पे दिखाना possible नहीं है इसलिए मैंने सभी OTG का सबसे lowest price का link नीचे description में mention कर दिया है जहां से आप इसका current price भी जान सकते है और इसे purchase भी कर सकते हैं ओके सो मेरे list में number 4 पर आता है Morphe Richard OTG oven जो लोग professional users के लिए OTG सर्च कर रहे है तो उन लोगों के लिए ये OTG सबसे best रहेगा क्योंकि इसमें foot काफी crispy और delicious बनकर निकलता है बट कुछ reasons के वज़ा से मैंने इसे number 4 पर रखा है जो आगे में बताने वालो हूँ सबसे पहले इसकी build quality की बात करूँ तो इसका body stainless steel का बना है और इसमें galvanized inner chamber मिलेगा जो heat को long time तक maintain करता है इसमें भी motorized rotissary feature देखने को मिलेगा और साथ ही stay on function मिल जाता है जिसमें 2 घंटे तक आप इसमें खाना गरम रख सकते हैं जो कि एक अच्छी feature है इसकी control panel की बात करूँ तो इसके top वाले knob से 100 से 250 degree temperature adjust कर सकते हैं second knob से heating mode control कर सकते हैं जिसमें baking, toasting, grilling वगरा कर सकते हैं और तीसरे knob से timer set कर सकते हैं इस OTG के साथ आपको 6 accessories देखने को मिलेगा जो आप screen पे देख सकते हैं इस model को मैंने number 4 पर 3 region के वज़ा से रखा था क्योंकि इसमें convection fan नहीं मिलेगा inner chamber में light देखने को नहीं मिलेगा और इसका price थोड़ा ज़्यादा है बट ये reasons आपके लिए उतना matter नहीं करता है तो आप इसे buy कर सकते हैं Morphe Richard इस model में 2 साल की warranty देती है ये model 18 और 28 liter capacity के साथ available है बट अगर आपको इसी brand का ज़्यादा capacity वाला OTG लेना है तो आप इसका RCSS वाला model consider कर सकते हैं जो 52 और 60 liter के साथ आती है जिसमें आपको inner light और fan भी मिल जाता है और इसका भी सबसे lowest price का link नीचे description में mention कर दिया है ओके सो मेरे list में number 3 पर आता है Usha OTG oven Red and stainless steel combination में इसका design मुझे काफी attractive लगता है इसका body stainless steel का बना है इसमें भी आपको heat resistant temperate glass door दिया है ताकि इसका door overheat ना हो इसमें आपको bright full light और illuminated chamber दिया है और सभी OTG की तरह इसमें भी आपको top और bottom में heating element मिल जाता है इसमें भी आपको motorized rotissory feature मिल जाएगा और convection fan भी दिया है इसमें आपको 60 minutes का stay on function मिल जाएगा और इसके control panel की बात करूँ तो top knob से 100-200 degree temperature adjust कर सकते है और इसके second knob से आप जो dishes बनाना चाते है उसके हिसाब से heating mode select कर सकते है और इसके third knob से timer set कर सकते है इस OTG को लेने के बाद आपको कोई extra accessories खरीदने की जरूवत नहीं पड़ती है क्योंकि इसके साथ आपको 7 accessories मिल जाता है आपकी usage के इसाब से इसमें भी आपको 2 years की warranty मिल जाएगी और ये model 16, 19, 25, 29, 35 और 42 liter capacity के साथ available है पर ये chart देखकर ये जरूँ चेक कर ले कि किस model में कौन सा feature मिल रहा है कौन सा नहीं जिसका आप screen shot भी ले सकते हैं और उसके बाद इसका price भी जरूँ चेक आउट करें जिसका link मैंने नीचे description में mention कर दिया है ओकी सो number 2 पर आता है बजाज majesty OTG oven बजाज की इस model को मैंने अच्छी customer feedback और fast after sales service देखकर इसे number 2 पर रखा है तो सबसे पहले इसकी build quality जान लेते हैं इसका पूरा body stainless steel का बना है जो काफी sturdy है इसमें भी आपको heat resistant temperate glass door मिलेगा illuminated chamber के साथ ये भी एक convection OTG oven है और साथ ही इसमें motorized rotasari feature भी दिया है इसमें 60 minute का stay on feature मिलेगा जो 60 minute तक खाने को गरम रखता है इसमें आपको 4 heating elements मिलेगा दो top पे और दो bottom में control panel की बात करूँ तो top knob से 50 से 250 degree temperature set कर सकते है second knob से heating mode control कर सकते है और third knob से 60 minute तक का timer set कर सकते है इस OTG के साथ आपको 7 accessories मिलेगा जो इस screen पर आप देख सकते हैं और बजाज भी इस product पर आपको 2 years की warranty देती है ये model 16, 28, 35 और 45 liter capacity के साथ available है ये model मुझे overall सही लगा बट एक cons है कि इसमें inner light देखनों को नहीं मिलता है बट अगर आपके लिए ये cons नहीं है तो इसे आप buy कर सकते हैं जिसका lowest price का link नीचे description में दे दिया है ओके lastly जो मेरे list में number 1 पर आता है वो है Philips OTG oven ये digital display के साथ आता है इस region के वज़ा से मैंने इसे number 1 पर नहीं रखा है बलकि good performance, अच्छी build quality और अच्छी customer feedback देखके इसे मैंने number 1 पर रखा है इसमें heat resistant glass door मिलेगा inner light के साथ इसमें भी आपको convection fan मिल जाएगा और motorized roti surgery feature भी दिया है इस OTG में मुझे सबसे impressive इसका control panel लगता है क्योंकि इसमें 10 preset menu मिल जाता है बस आप एक button press करके वो dishes आप बना सकते हैं इसका function button press करके वो foot select कर सकते हैं जो आप बनाना चाहते हैं जैसे ही आप उस foot को select करेंगे तो automatically यह उस foot के हिसाब से temperature और timer set हो जाता है और अलग से इस OTG में आपको light off on और OTG off on करने का button भी दिया है बट अगर आप यह 10 dishes के अलावा भी कुछ और बनाना चाहते हैं तो आप manually इस function button और यह दोनो नोब का use कर सकते हैं यह OTG 6 accessories के साथ आता है जो आप इस screen पर देख सकते हैं फिलिप्स इस OTG पर 2 years की warranty देती है अगर आप इसका customer review देखो तो 9000 से भी ज्यादा लोगों ने 4.4 star की rating दी है जिससे पता चलता है कि यह OTG value for money है यह model 25 और 36 liter capacity के साथ available है और हाँ गई सारे OTG oven का lowest price का link नीचे description में मिल जाएगा तो एक बाद ज़रूर check out करें क्योंकि website पे हमेशा kitchen appliances से related product पर अच्छे अच्छे sale चलती ही रहती है So I hope OTG ovens related जो भी आपका confusion था वो clear हो गया होगा पर फिर भी कोई सवाल हो तो प्लीज आप comment कर दो मैं उसका reply ज़रूर करूंगा और इस channel पर मैं हमेशा इसी तरह का detail videos लाता रहता हूँ तो ऐसे channel को ज़रूर subscribe रखे क्योंकि future में हमेशा काम ही आएगी Thanks for watching guys, have a nice day